नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर निखिल, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको जानकारी दूंगा अल्सरेटिव कोलाइटिस की प्रॉब्लम्स के बारे में। दोस्तों, होम्योपैथिक में पांच ऐसी होम्योपैथिक मेडिसिन है जिसका यूज़ क्लिनिकल प्रैक्टिस में अल्सरेटिव कोलाइटिस में किया गया है। इसके काफ़ी अच्छे रिजल्ट्स हैं। तमाम पेशेंट कई सारे ऐसे अल्सरेटिव कोलाइटिस से की प्रॉब्लम से सफ़र कर रहे हैं, वह पूरी तरह से ठीक हो चुके हैं। इसलिए यह वीडियो मैं बना के मेडिसिन को समझाने जा रहा हूं। यदि आपको अल्सरेटिव कोलाइटिस की प्रॉब्लम है तो यह वीडियो आप अंत तक ज़रूर देखें। साथ ही साथ हम जानेंगे कि इस मेडिसिन को हम कब तक रेगुलरली यूज़ कर सकते हैं, किस पोटेंसी में हमें किस मेडिसिन का यूज़ करना चाहिए, कब तक रेगुलरली हम इस मेडिसिन का यूज़ कर सकते हैं अल्सरेटिव कोलाइटिस की प्रॉब्लम्स में। दोस्तों, अल्सरेटिव कोलाइटिस को हम कोलाइटिस भी बोलते हैं। दोस्तों, अल्सरेटिव कोलाइटिस यह एक ऐसी मेडिकल कंडीशन होती है जो हमारी बड़ी आंत होती है, जो हमारा कोलोन होता है, उसमें स्वेलिंग आ जाती है और स्वेलिंग आने के कारण जिस भी व्यक्ति को अल्सरेटिव कोलाइटिस होता है उसमें व्यक्ति को पेचिस होते हैं, यानी कि दस्त होते हैं, आंव आती है, मरोड़ वाला दर्द होता है, स्पाज्मोडिक पेन हमें व्यक्ति के अंदर देखने को मिलता है और साथ ही साथ उसमें खून आने लगता है और स्टूल पास करने से पहले पेट में बहुत ज़्यादा मरोड़ होती है, ऐंठन होती है और स्टूल पास करने के बाद भी ऐंठन होने लगती है, आंव वाले दस्त आने लगते हैं और व्यक्ति काफ़ी लंबे समय से इस बीमारी से सफ़र करते रहता है और कई बार उसे यह जानकारी भी नहीं हो पाती है। व्यक्ति को बहुत ज़्यादा वीकनेस होते होने लगती है, कमज़ोरी आने लगती है, व्यक्ति का स्वभाव चिड़चिड़ा होने लगता है, बहुत ज़्यादा फास्ट एंड फास्टिडियस हो जाता है। ये सारे जो सिम्टम्स होते हैं हमें अल्सरेटिव कोलाइटिस या कोलाइटिस हमें देखने को मिलते हैं। यह तमाम एक ही डिसीज़ के नाम होते हैं नाम होते हैं और इसे हम तरह तरह से नामों से पहचानते हैं। यदि आपके अंदर इस तरह के सारे सिम्टम प्रेजेंट है तो आप ये अच्छी तरह से समझ जाइए कि आपको अल्सरेटिव कोलाइटिस है और आपको यहाँ मेडिसिन यूज़ करनी है जो इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको बताने जा रहा हूँ। पहली मेडिसिन है मर्क कॉर। मर्क कॉर अलग मेडिसिन है और मकसोल अलग मेडिसिन है, ये आपको विशेष ध्यान रखना है। मककौर एक ऐसी मेडिसिन है जिसका यूज़ थर्टी पोटेंसी में किया जाता है। चार बूंद सुबह जीभ में लेना है, चार बूंद दोपहर में आपको लेना है और चार बूंद शाम को लेना है। इस मेडिसिन का यूज़ कंटिन्यू एक से दो महीने तक आपको कंटिन्यू करना है। इसमें क्या सिम्टम्स हमें देखने को मिलते हैं? व्यक्ति को ऐठन जैसा दर्द होता है, स्पाज्मोडिक पेन होता है। जब भी वह स्टूल पास करने जाता है तो बहुत ज़्यादा दर्द उन्हें ऐठन वाला दर्द होता है, पेचिस होती है, आंव आती है, आंव के साथ खून भी आने लगता है और विशेष बात यह रहती है कि जब वह स्टूल पास करके आता है तो उसके साथ उसमें व्यक्ति को जलन भी देखने को मिलती है। तो उस कंडीशन में मक्कोर बहुत ही अच्छा काम करती है, जिसका यूज़ हमें थर्टी पोटेंसी में करना है।
साथ ही साथ नेक्स्ट मेडिसिन आती है दोस्तों नक्स भूमिका। नक्स भूमिका स्पेशली बहुत ही अच्छा काम करती है, जिनको भी यह शिकायत होती है वह नॉनवेज का सेवन अत्यधिक मात्रा में करते हैं, अल्कोहल का सेवन करते हैं, स्मोकिंग वगैरह करते हैं, तो उनके में यह विशेष रोल प्ले करती है। और जब भी वह स्टूल पास करने जाते हैं तो स्पाज्मोडिक पेन होता है, ऐंठन होने लगती है और एक बार में पेट साफ नहीं होता है। स्टूल पास करके आए तो फिर उन्हें थोड़ी देर बाद जाना पड़ता है, ऐसा उन्हें महसूस होता है, एक बार में पेट साफ नहीं होता है, तो उसमें नक्स भूमिका का यूज़ किया जाता है। स्पेशली नक्स भूमिका का यूज़ 200 पोटेंसी में चार बूंद सुबह और चार बूंद शाम को इस मेडिसिन का यूज़ कम से कम एक महीने तक व्यक्ति को दिया जाए तो यह प्रॉब्लम्स पूरी तरह से ठीक हो जाती है। नेक्स्ट मेडिसिन आती है दोस्तों कॉल्चिकम। कॉल्चिकम मेडिसिन का यूज़ स्पेशली थर्टी पोटेंसी में किया जाता है, चार बूंद सुबह, चार बूंद दोपहर में, चार बूंद रात में। इस व्यक्ति में यह सिम्टम्स हमें देखने को मिलता है कि वोमिटिंग की इच्छा होती है जब भी कोई खाना खाते हैं वहाँ, और खाने की स्मेल से उल्टी की इच्छा होती है। कई बार व्यक्ति को उल्टी भी हो जाती है, पेट में मरोड़ जैसी ऐठन होती है, बहुत ज़्यादा दर्द होता है। स्टूल पास करते समय दर्द की कंडीशन हमें देखने को मिलती है, बिफोर के पहले भी और आफ्टर के बाद भी, यानी कि के पहले के बाद भी स्पाज्मोडिक पेन होता है, दर्द होता है और मल के साथ आव आती है, तो उस कंडीशन में कॉल्चिकम विशेष रोल प्ले करती है। व्यक्ति को इस मेडिसिन का यूज़ दो महीने तक कंटिन्यू करना चाहिए। नेक्स्ट और बहुत ही इफेक्टिव होम्योपैथिक मेडिसिन है जिसका नाम है दोस्तों सल्फर। स्पेशली सल्फर बहुत ही अच्छा काम करती है। जिन व्यक्तियों को भूख बिल्कुल भी सहन नहीं होती, पेट में गरम-गरम जैसा लगता है और जो बहुत ज़्यादा नॉनवेज का यूज़ करते हैं, स्पेशली नॉनवेज यूज़ करने वाले व्यक्ति, स्पेशली अल्कोहल यूज़ करने वाला व्यक्ति, इनमें यहाँ बहुत ही अच्छा काम करती है। इस मेडिसिन का यूज़ थर्टी पोटेंसी में किया जाता है। चार बूंद सुबह और चार बूंद शाम को कंटिन्यू दो से तीन महीने तक इस मेडिसिन का यूज़ किया जाए तो अल्सरेटिव कोलाइटिस की प्रॉब्लम्स पूरी तरह से ठीक हो जाती है। दोस्तों यह मेडिसिन का यूज़ कंटिन्यू आपको दो से तीन महीने तक करना है। पोटेंसी की जानकारी इस वीडियो के माध्यम से मैंने आपको दी दी है। यह प्रॉब्लम्स आपकी पूरी तरह से ठीक हो सकती है। यदि आपको किसी भी तरह का कोई भी कंफ्यूजन है तो लाइव क्लिनिक में आप पूछ सकते हैं और आप ऑनलाइन कंसल्टेंसी भी ले सकते हैं। यदि आप काफ़ी लंबे समय से इस बीमारी से सफ़र कर रहे हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स के नीचे पूरी जानकारी दी गई है, इसकी मैं व्हाट्सअप नंबर दे देता हूँ, ऑनलाइन कंसल्टेंसी ले सकते हैं। दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही, कल फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।